हेलो फ्रेंड्स, मैं आशिमा स्वागत करती हूँ आप सबका अपने चैनल KITCHEN PARTNERS TM में एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही अलग तरीके से बैंगन का भरता। बैंगन का भरता वो आपने कितनी बार खाया होगा, पर मेरे तरीके से बनाएँगे और खाकर देखेंगे तो अलग ही मज़ा आएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं बहुत आसान तरीके से बैंगन का भरता कैसे बनता है। और प्लीज़ वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले हम लेते हैं बैंगन। देखिए यहाँ पर मैंने बड़े वाले बैंगन लिए हैं, छोटे साइज़ के बैंगन नहीं लेने हैं, बड़े वाले साइज़ के बैंगन ही लेने हैं। बैंगन का भरता उसका बहुत ही टेस्टी बनता है। उसको इस तरह से ऊपर की डंडी उतार देनी है बैंगन की। डंडी उतारने के बाद उसको अच्छे से छील लेना है। देखिए इस तरीके से हम बैंगन को छील लेते हैं। ध्यान रखिएगा बैंगन है उसमें कोई छेद नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर किसी भी बैंगन में छेद होता है तो उसमें कीड़ा होता है। देखिए इस तरह का होता है, ध्यान रखिएगा। तो अब इसको साइड को अलग निकाल देते हैं, साफ-साफ अलग निकाल लेते हैं बैंगन, इस तरह से साफ कर लेंगे। यहाँ पर जो हम बैंगन का भरता बनाएँगे अलग तरीके से बनाएँगे। यहाँ पर भूनेंगे नहीं हम बैंगन को, अगर भूनते हैं तो उसमें कीड़े का पता नहीं चलता है, तो इसमें आराम से हम देख सकते हैं। इस तरीके से बड़े-बड़े टुकड़ों में हमने बैंगन को काट लेना है और उसको धो लेना है अच्छे से। तो एक कुकर में हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, एक से दो चम्मच ही ऑयल का यूज़ करना है हमें। तो धोए हुए गीले गीले ही बैंगन हमने डाल देने हैं कुकर में। सूखे बैंगन नहीं डालने हैं कुकर में, हमें गीले गीले ही बैंगन डालने हैं कुकर में। ऐसे हम हिला देंगे सारे बैंगन को। बैंगन को मोटा मोटा काट लेना है हमें। तो थोड़ा सा नमक डालेंगे, ज़्यादा नमक नहीं डालना है हमें, नमक थोड़ा डालना है इसमें। नमक को भी मिक्स कर देते हैं। झटपट से बन जाएगा हमारा ये बैंगन का भरता। तो अब हम इसका ढक्कन बंद कर देते हैं कुकर का। याद रखिएगा सूखे नहीं होने चाहिए बैंगन, बैंगन में थोड़ा सा पानी होना चाहिए। तो एक से दो सीटी के बाद बैंगन इस तरह से हो जाएँगे और उसको हम निकाल लेते हैं अलग से कटोरे में, क्योंकि बैंगन उबल चुके हैं, पक चुके हैं। उसको मैश करके हमने कुकर के अंदर ही कड़छी के साथ मैश कर लेना है और उसको अलग बर्तन में निकाल लेना है। देखिए इस तरीके से बैंगन पक जाएगा।
इसको अब हम साइड में रख देते हैं और एक कढ़ाई में कुकिंग ऑयल डालते हैं। यहाँ पर सरसों के तेल में ही भरता बहुत टेस्टी लगेगा। आप सरसों के तेल में बनाकर देखिएगा। गरम कर लीजिएगा तेल को। और जैसे ही गरम हो जाएगा तेल तो हम उसमें थोड़ी सी हींग डाल देंगे। हींग के बाद हम डालेंगे प्याज। यहाँ पर दो बैंगन का भरता मैंने बना रही हूँ तो मैंने तीन से चार प्याज लिए हैं। इस प्याज ज़्यादा लगते हैं भरते में। प्याज को अच्छे से हिला देंगे हम, पकने देंगे। यहाँ पर अगर आप प्लीज़ हमारे चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन बटन भी प्रेस ज़रूर कीजिएगा, ताकि कोई भी वीडियो डालूँ तो नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। बहुत ही आसान तरीके से बनाई हुई रेसिपीज़ का। देखिए यहाँ पर प्याज हमारे लाइट ब्राउन हो रहे हैं। जैसे ही लाइट ब्राउन हो जाते हैं, हम उसमें डाल देते हैं टमाटर। यहाँ पर मैं दो से तीन बड़े साइज़ के टमाटर यूज़ कर रही हूँ, बारीक चॉप कर लिए थे। उसको भी अच्छे से प्याज के साथ ही मिक्स कर देना है हमें। इसको भी अच्छे से पका लेना है टमाटर को प्याज के साथ। और इसमें मैं डाल रही हूँ हरी बारीक चॉप की हुई हरे रंग की मिर्च। हरी मिर्च जितनी ज़्यादा होगी उतनी ही ज़्यादा टेस्टी भरता लगता है, क्योंकि इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अगर आप स्पाइसी खाते हैं तो हरी मिर्च ज़्यादा डाल दीजिएगा। उसको भी अच्छे से हिला देंगे। यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल रही हूँ नमक। याद रखिएगा, नमक हमने बैंगन को जब बॉईल किया था उसमें भी डाला था, तो नमक ध्यान से डालिएगा। और यहाँ पर मैं लाल मिर्च यूज़ कर रही हूँ, काश्मीरी मिर्च। काश्मीरी मिर्च का कलर बहुत अच्छा आता है, इससे बैंगन के भरते का कलर और भी अच्छा बन जाएगा। इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। सारे मसालों को, प्याज टमाटर को अच्छे से मिक्स कर देना है और थोड़ी देर ढक के रख देना है ताकि उसका कच्चापन निकल जाए। देखिए, जो ऑयल है सब्जी का वो अलग हो गया है, तो इट मीन्स हमारा तड़का तैयार हो चुका है। अच्छे से मिक्स कर देंगे ऑयल को भी। मिक्स करते रहेंगे और इसमें अब हम डाल देते हैं थोड़ा सा सूखा धनिया। पीसा हुआ सूखा धनिया डालना है हमें। इसको भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं।
जैसे ही मिक्स हो जाएगा, अब हम इसमें डाल देते हैं बॉईल किया हुआ बैंगन। और बैंगन को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे तड़के के साथ ही। बहुत अच्छे से मिक्स कर देना है। अगर बैंगन थोड़ा मोटा है तो उसको करछी के साथ थोड़ा थोड़ा करके तोड़ लीजिएगा, हिलाते रहिएगा। देखिए अच्छे से मिक्स कर लेना है सारा ही, बैंगन मोटा नहीं होना चाहिए। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको ढक के रख देंगे। याद रखिएगा अभी इस टाइम पे फ्लेम स्लो होना चाहिए। दो से तीन मिनट के लिए ढकने के बाद बैंगन हमारा तैयार हो चुका है, बैंगन का भरता। देखिए ऑयल अलग हो चुका है, इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं हम। यहाँ पर हमारा भरता तैयार हो चुका है प्रॉपर और हम सर्व करते हैं। देखिए कितना ही टेस्टी लग रहा है देखने में और कलर भी अच्छा आया है। आप एक बार इस तरीके से बैंगन का भरता बनाकर देखिएगा, जो नहीं खाते हैं वो भी खाने लग जाएँगे बैंगन का भरता। और अगर आपको हमारा ये बैंगन का भरता पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर बताइएगा कि आपको भरता कैसा लगा है, इजी लगा है या टफ़ लगा है बनाने में, क्योंकि जो भी मैं वीडियोस डालती हूँ बहुत ही आसान तरीके से बनाकर ही डालती हूँ ताकि आप भी इजी तरीके से इसको फॉलो कर पाएँ। तो यहाँ पर गार्निश कर दिया है मैंने हरा धनिया से और हरी मिर्च को बीच में काट कर लंबा वो रख दिया है। इसमें हरी मिर्च बहुत टेस्टी लगती है। भरते के साथ भरता जितना स्पाइसी हो उतना ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग देख पाएँ ये वीडियो और इजी तरीके से भरता बनाकर खा पाएँ जो नहीं खाते हैं। और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो देखते रहिएगा और सारी वीडियोस जल्दी से मिलते हैं हम एक नई रेसिपी के साथ हमारे चैनल पे। तब तक के लिए thank you so much video देखने के लिए। Bye bye.